हलो एवरिवन हमने आपका लेसन पड़ा था क्लास 6 का जनरल इंगलिश का लेसन 10 अब हम उसके question answers कर लेते हैं सबसे पहले exercises में आपको first word power में question दे रखा है fill in the blanks first में fill करना है near, second में fill करना है he, third में fill करना है his came, said, hungry, give, eat, was इसके बाद comprehension में आपको right, wrong दे रखे हैं first का answer होगा right, wrong, wrong, right, right, wrong इसके बाद आपको question answers दे रखे हैं सबसे first question है where was the young boy sitting जो young boy है वो कहां पर बैठा हुआ था कहां पर बैठा था, तो इसका answer है the young boy was sitting near the window जो चोटा लड़का था, वो खिड़की के पास बैठा था second question है what was he doing near the window, वो खिड़की के पास क्या कर रहा था तो इसका answer है he was doing his homework at near the window, वो क्या कर रहा था खिड़की के पास अपना जो homework होता है, घर का जो काम होता है, स्कूल से जो घर का काम मिलता है, homework जो मिलता है वो कर रहा था third question है why did his mother call him, उसकी mother जो है वो से क्यों बुलाती है, तो इसका answer है his mother called him for breakfast, उसकी जो mother होती है, उसकी जो माँ होती है, उसे नाश्ते के लिए बुलाती है fourth question है what did the beggar say, beggar जो होता है, जो विकारी होता है, वो क्या बोलता है, तो इसका answer है, the beggar said that he was very hungry and he had eaten nothing for two days जो विकारी है, विकारी ये बोलता है कि वो बहुत ज़्यादा भूका है और उसने दो दिनों से कुछ नहीं खाया है, वो बहुत ज़्यादा हंगरी है, हंगरी का मतलब होता है भूका इसके बाद fifth question है, why did the boy give his breakfast to the beggar? जो boy होता है, जो लड़का होता है, वो अपना जो नाश्ता होता है, अपना जो breakfast होता है, वो विकारी को क्यों देता है, तो इसका answer है जो लड़का होता है, वो पता चलता है, वो बहुत ज़्यादा गरीब है, बहुत ज़्यादा भूका है, उसने बहुत इनों से कुछ खाया नहीं है, इसलिए वो उसका जो नाश्ता होता है, उस भिकारी को दे देता है जो उसकी मा होती है, जो लिटल बॉइ की मा होती है, उन्हें बुग शेल्फ में क्या मिलता है, तो इसका answer है His mother found his packed breakfast kept on a bookshelf उसकी जो मा होती है, जो little boy की मदर होती है उन्हें bookshelf पर पूरा जो नाश्टा होता है वो पुरी तरी किसे pack करा हुआ मिलता है बंधा हुआ पुरी तरी किसे नाश्टा मिलता अलमारी के उपर रखा हुआ होता है 7th question है Why did the boy keep his breakfast on a bookshelf जो boy है, वो अपना नाश्टा किताब रखने वाली अलमारी के उपर क्यों रखता है तो इसका अंसर है On the bagger did not turn up for some days So the boy kept his share on the bookshelf जो bagger होता है, जो बिकारी होता है कहीं दिन तक वो नहीं आया था ठीक है, लड़के से जो little boy है उसे मिलने वो बहुत दिनों तक नहीं आया था इसी लिए उसका हिस्सा किताब वो जो bookshelf है, उसमें रख देता है 8th question है What moral do you get from this lesson? यह lesson जो हमने पढ़ा A kind boy, उससे आपको क्या सीख मिलती है तो इसका answer है It is glorious to help every person मतलब जब हम किसी की भी सायता करते हैं, किसी की भी help करते हैं तो बहुत जदा glorious होता है मतलब glorious मतलब वो हमें happy हमें और happy बनाता है आनंद दायक होता है glorious होता है किसी की भी help करना Next question grammar in use में आपको fill in the blanks दे रखे हैं जो कि आपको is, are, was या word को use करके fill in the blanks fill करना है is, are, was, were, क्या होते हैं ये helping verbs होते हैं और more specific तरीके से बोलें तो ये auxiliary verbs होते हैं तो इनका use करके आपको एक question दे रखा है question में एक जो verb है helping verb है वो missing है, वो आपको fill करना है और फिर उसी question का answer लिखना है तो first जो blank है उसमें fill करेंगे is what day is it today और इसका answer लिखेंगे today is Saturday फिर second question है कि उसमें आपको fill करना है was ठीक है what day was it yesterday yesterday मतलब जो दिन बीच चुका है उस दिन कौन सा दिन था तो इसका answer लिखेंगे yesterday it was Friday yesterday कौन सा दिन था Friday का दिन था third है what month fill in the blanks पर fill करेंगे is what month is this मतलब जो कौन सा महिना है तो इसका answer है it's April fourth question है fill in the blanks में fill करना है was तो question बनेगा what month was the last month last month कौन सा month था तो April से पहले कौन सा आता है March आता है तो it was March fifth question है blank में fill करना है are तो question बनेगा where are you now अभी तुम कहां हो तो इसका answer है I am at home मैं घर पर हूँ sixth question है where bracket में ये जो fill in the blanks में fill करना है were तो question बनेगा where were you yesterday तुम कल कहां पर थे तो इसका answer है I was in Delhi मैं Delhi में था अगर ये वीडियो आपको helpful लगी हो तो please subscribe to the channel and drop me a like और अगर आपके कोई भी queries हो कोई भी doubt हो तो आप comment section में लिख सकते हो thanks for watching have a nice day